डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, यहाँ पे ये पिक्चर देख रहे हैं, यहाँ कुछ शिष्य हैं और गुरुजी बैठे हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि गुरुजी इन बच्चों को कुछ सिखा रहे हैं, कुछ समझा रहे हैं और किसी समस्या पर इन लोगों से बातचीत कर रहे हैं। प्राचीन काल में गुरुजी अपने शिष्यों से कुछ इस प्रकार से उसका परीक्षा लेते थे कि शिष्यों को कुछ पता नहीं चलता था और उसमें से जो शिष्य होते थे उसमें से एक या दो शिष्य ऐसे होते थे जो गुरु जी के विचारों पे खरा उतरते थे। इसी तरह की कोई स्टोरी इसमें दिया हुआ है। आइए देखते हैं इसमें कौन सा स्टोरी दिया हुआ है। ये Class 6 का हिंदी बुक है, चैप्टर 2 है और इस चैप्टर का नाम धन की खोज। तो यहाँ पे गुरुजी बच्चों को धन खोजने के लिए बोलते हैं या क्या करने के लिए बोलते हैं, पढ़ने के बाद पता चलेगा। प्राचीन काल की बात है, एक गुरुकुल था, विशाल और प्रसिद्ध। उसके आचार्य भी बहुत ही विद्वान और यशस्वी थे। तो ये प्राचीन काल है, तो प्राचीन काल के समय में गुरुकुल हुआ करता था। आज के समय में जैसा स्कूल होता है उस तरह से नहीं था। बच्चे गुरुकुल में रहकर अपने गुरु की सेवा करके ही विद्या अर्जन करते थे। तो ये गुरुकुल था, बहुत विशाल था और प्रसिद्ध था और उनके गुरु जो थे वो बहुत ही विद्वान थे। एक दिन आचार्य ने सभी विद्यार्थियों को विद्यालय के प्रांगण में बुलाया और उनसे कहा, प्रिय छात्रों, मैंने तुम्हें एक विशेष प्रयोजन से बुलाया है। मेरे सामने एक समस्या है। मेरी कन्या विवाह योग्य हो गई है, किंतु उसका विवाह करने के लिए मेरे पास पर्याप्त धन नहीं है। समझ में नहीं आता कि क्या करूं। एक दिन ऐसा कोई समस्या गुरुजी के पास आ गया तो अपने सभी शिष्यों को बुलाए और बोले कि मेरी एक कन्या है जो कि विवाह के योग्य हो गई है, उसके विवाह करने के लिए मेरे पास पर्याप्त धन नहीं है, तो मैं क्या करूं। ये समस्या शिष्यों के पास रखे हुए तो फिर क्या हो रहा है, कुछ विद्यार्थी जिनके पिता धनवान थे आगे बढ़े और बोले, गुरुदेव, हम अपने माता-पिता से धन मांग लाएंगे, आप उसे गुरुदक्षिणा के रूप में स्वीकार कर लीजिएगा। कुछ विद्यार्थियों ने इस तरह का उन्हें सलाह दिया कि हमारे पास तो धन है ही, अपने माता-पिता से धन मांग कर ले आएंगे और उसे आप गुरुदक्षिणा के रूप में ले लीजिएगा। आचार्य बोले, मुझे इसमें संकोच होता है, तुम्हारे परिवार वाले सोचेंगे कि गुरु लोभी है, अपनी कन्या का विवाह शिष्यों के धन से करना चाहता है। तो यहाँ पे गुरु जी उस धन को नहीं लेना चाह रहे हैं, उन्हें संकोच महसूस हो रहा है और वे बोल रहे हैं कि तुम्हारे परिवार वाले हो सकते हैं कि मुझे लोभी समझे कि शिष्यों के धन से अपने पुत्री की विवाह करना चाह रहे हैं। जब गुरु जी ने इस प्रकार की बात बोले तो आगे बढ़े हुए शिष्य संकोचवश पीछे हट गए। आचार्य सोच में पड़ गए अब इस तरह की बातें जब गुरुजी बोले तो जो बच्चे आगे बढ़े थे कि मदद करने के लिए वे पीछे हट गए। कुछ समय बाद आचार्य बोले, एक उपाय है, तुम लोग धन ले आओ, किंतु मांग कर नहीं। तुम उसे इस तरह लाओ कि किसी को पता न चले। इस प्रकार काम भी हो जाएगा और मेरी लाज भी रह जाएगी। तो इस प्रकार का एक उपाय बतलाते हैं गुरुजी कि धन आप लोग ले आओ, लेकिन किसी को पता नहीं चलना चाहिए, मतलब चुपके से चुरा के लाना है। शिष्यों ने यह बात मान ली। तो जो उनके शिष्य थे उन लोगों ने गुरुजी की बात मान ली। जो विद्यार्थी निर्धन परिवारों से थे वे गुरु सेवा से वंचित न रह जाए, यह सोचकर आचार्य उनसे बोले, तुम लोग भी अपने अपने घरों से कुछ न कुछ ले ही आना, किंतु ध्यान रखना कि किसी की दृष्टि उस पर ना पड़े। यदि किसी ने देख लिया तो वह वस्तु विवाह के लिए अशुभ हो जाएगी। गुरुजी सभी बच्चों को कुछ न कुछ लाने के लिए बोले। जो बच्चे धनवान थे वो तो ला ही सकते थे, लेकिन गरीब बच्चे इस दान पुण्य से वंचित ना रह जाए, इसीलिए गुरुजी ने उन लोगों को उपाय बतलाया कि तुम लोग भी घर अपने घर से कुछ ना कुछ लेके आ जाना, लेकिन ध्यान रखना कि किसी की नज़र उस चीज़ पे ना पड़े लेते समय, नहीं तो वो चीज़ विवाह के लिए अशुभ हो जाएगी। इस तरह से गुरुजी उन लोगों को कुछ लाने के लिए बोल देते हैं। शिष्यों ने विश्वास दिलाकर कहा, हम जो कुछ भी लाएंगे इसी प्रकार लाएंगे, मतलब जैसा कि गुरुजी बोले थे उसी प्रकार से लाना है, कोई भी व्यक्ति उसे देखना नहीं चाहिए। दूसरे दिन से आज्ञाकारी शिष्य तरह तरह की वस्तुएं लाने लगे। आचार्य भी उन्हें प्रसन्नता से ग्रहण करते रहे। तो जब इस तरह की बात हुई तो दूसरे दिन से अब बच्चे कुछ न कुछ वस्तु लाना शुरू कर दिए। कुछ दिनों बाद आचार्य ने देखा कि विवाह के लिए पर्याप्त सामग्री एकत्रित हो गई है, परंतु एक विद्यार्थी ऐसा भी था जो अभी तक कुछ न ला सका। आचार्य ने उससे पूछा, क्यों तुम्हारे परिवार वाले क्या बिल्कुल ही धनहीन हैं? तो इस तरह के कुछ कुछ दिन बीत गया, सभी बच्चे कुछ न कुछ लाए, लेकिन एक बच्चा कुछ भी नहीं लेकर आता है। तो आचार्य जी पूछते हैं, क्या तुम्हारे परिवार वाले क्या बहुत गरीब हैं? विद्यार्थी बोला, आचार्यवर, मेरे घर में किसी प्रकार का अभाव तो नहीं है, किंतु मैं कुछ ला नहीं पाया हूँ। कि मेरे घर में निर्धनता नहीं है, मैं हम लोग गरीब नहीं है, लेकिन फिर भी अभी तक मैं कुछ ला नहीं पाया हूँ। तो फिर गुरुजी बोल रहे हैं, क्यों, क्या तुम गुरु सेवा नहीं करना चाहते? तो गुरुजी बोल रहे हैं कि क्या तुम गुरु के लिए कुछ भी नहीं लाना नहीं चाहते हो क्या? तो इसके जवाब में वो बच्चा बोल रहा है, नहीं गुरुदेव, यह बात नहीं है। आपने कहा था कि ऐसी वस्तु लाना जिसे उठाते समय कोई देख ना रहा हो। मैंने बड़ी चेष्टा की, पर घर में कहीं भी ऐसा स्थान न मिला जहां मुझे कोई भी देख ना रहा हो। अब इस पर जवाब दे रहा है कि मुझे तो ऐसा कभी नहीं लगा कि मुझे कोई देख नहीं रहा है, इसीलिए मैं कोई भी वस्तु नहीं ला सका। तुम झूठ बोल रहे हो, कभी न कभी कोई स्थान अवश्य ऐसा रहता होगा जहां कोई ना हो, तभी चुपके से कुछ उठा लाओ। इस पर गुरुजी बोल रहे हैं कि तुम तो झूठ बोल रहे हो, दिन भर रात भर में कभी ना कभी ऐसा अवसर तो मिलता होगा जब तुम अकेले होगे, तुम्हें कोई नहीं देखता होगा, उसी समय कोई सामान उठा कर ले आओ। फिर आगे शिष्य क्या बोल रहा है, गुरुदेव यह तो ठीक है, किंतु ऐसे स्थान पर कोई दूसरा रहे या ना रहे, मैं तो वहाँ रहता ही हूँ। अन्य कोई देखे या न देखे, मैं तो अपने कुकर्म को देखूंगा ही। इस तरह से वह शिष्य जवाब दे रहा है कि भले वहाँ कोई ना हो, लेकिन मैं तो हूँ, मैं तो देख रहा हूँ, और मैं अपने यह जो गलत काम है या पाप कर्म है उसे तो मैं तो देखूंगा ही। आचार्य ने तुरंत उस शिष्य को गले लगा लिया और कहने लगे, बस तू ही मेरा सच्चा शिष्य है, मेरे कहने पर भी तूने पाप मार्ग नहीं अपनाया, यह तेरे चरित्र की दृढ़ता का प्रमाण है, यही मेरी शिक्षा की सफलता है। यहाँ पे जब इस तरह की बात वह शिष्य बोला तो गुरुजी उसको गले से लगा लिए और बोले कि मेरे कहने के बावजूद भी तुमने पाप मार्ग नहीं अपनाया, तुम ही मेरे सच्चे शिष्य हो। मैंने तुम्हें जो शिक्षा दी थी उसमें बिल्कुल तुम खरे उतरे और मेरी शिक्षा सफल हो गई। अपनी कन्या के विवाह के लिए मुझे धन की आवश्यकता नहीं थी, मैं तो ऐसे युवक को खोज रहा था जिसके पास शील, सदाचार और चरित्र का धन हो। आज मैंने उसे पा लिया, तू ही मेरी कन्या के लिए योग्य वर है। तो इस तरह से गुरुजी एक ऐसे युवक को खोज रहे थे जो चरित्र का धनवान हो, और वैसा उसको मिल गया। वही शिष्य उसका जो था वही उसके कन्या के लिए एक योग्य वर था। तो इस तरह से गुरुजी अपने शिष्यों की परीक्षा लिया करते थे। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, जो हिंदी का हिंदी मीनिंग दिया हुआ है और इंग्लिश मीनिंग भी दिया हुआ है। तो कम से कम एक दो बार आप लोग इसको ध्यानपूर्वक जरूर पढ़ लें। और इसके आगे यहाँ पे इसका क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है, उत्तर दीजिए। इसमें आठ क्वेश्चन दिया हुआ है जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री, सोचो और बताओ। तो इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम्स में नहीं आते हैं। और क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के लिए कहा गया है। और यहाँ पे टू नंबर में दिया है, आचार्य के बारे में आपने जो कुछ जाना उसके आधार पर उसका चरित्र चित्रण कीजिए। और थ्री नंबर में उन गुणों की सूची बनाइए जो एक अच्छे विद्यार्थी में होने चाहिए। इस तरह के भी क्वेश्चन एग्जाम्स में नहीं आते हैं। तो मुख्य क्वेश्चन जो है आप लोगों को उसका मैं आंसर दे दूंगा। भाषा अध्ययन व्याकरण से दिया हुआ है कुछ क्वेश्चन। यहाँ पे कुछ विशेषण शब्द दिया गया है, इसको विशेष बनाना है। और ऐसे चार वाक्य बनाओ जिसमें विशेष से पहले विशेषण आया हो। तो इस तरह का व्याकरण वाला क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे। और एक वचन से एक वचन रूप में इसको लिखने के लिए कहा गया है, ये बहुवचन रूप में है। और छः नंबर में विलोम शब्द यहाँ पे लिखने के लिए कहा गया है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका जो मुख्य क्वेश्चन है उसको मैं बना के दिखा देता हूँ।
यह है चैप्टर टू का क्वेश्चन आंसर। उत्तर दीजिए, गुरुकुल की क्या विशेषता थी? गुरुकुल की विशेषता थी कि वह बहुत विशाल और प्रसिद्ध था। उसके आचार्य भी बहुत विद्वान और यशस्वी थे। आचार्य ने अपने शिष्यों के सामने क्या समस्या रखी? आचार्य ने अपने शिष्यों के सामने समस्या रखी कि उनकी कन्या विवाह योग्य हो गई है, किंतु विवाह के लिए उनके पास पर्याप्त धन नहीं है। आचार्य ने धनी विद्यार्थियों का प्रस्ताव स्वीकार क्यों नहीं किया? आचार्य ने धनी विद्यार्थियों का प्रस्ताव संकोच के कारण स्वीकार नहीं किया। आचार्य ने क्या उपाय बताया? आचार्य ने उपाय बताया कि तुम लोग धन ले आओ, किंतु इस तरह से लाओ कि किसी को पता न चले। एक विद्यार्थी कुछ भी क्यों न ला सका? उस विद्यार्थी को कोई देखे या न देखे, परंतु वह स्वयं अपने कुकर्म को देख सकता था, इसलिए वह कुछ भी न ला सका। आचार्य ने उस शिष्य को गले से क्यों लगा लिया? आचार्य के कहने पर भी उस शिष्य ने पाप मार्ग नहीं अपनाया, इसलिए आचार्य ने उस शिष्य को गले लगा लिया। अनुचित ढंग से धन लाने की आज्ञा देने में आचार्य का क्या उद्देश्य था? अनुचित कार्य करवाने के पीछे आचार्य का उद्देश्य ऐसे युवक का खोज करना था जिसके पास शील, सदाचार और चरित्र का धन हो, वही उसकी कन्या के लिए योग्य वर हो सकता था। इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि किसी सम्मानित व्यक्ति के द्वारा भी बताए जाने पर पाप कर्म नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, इसको देखकर आप लोग भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर सिक्स, भाषा अध्ययन, व्याकरण से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। इस कहानी से कुछ विशेषण चुनकर नीचे दिए गए हैं, उनके विशेष बताओ। यहाँ विशेषण पहले से दिया हुआ है, उसके विशेष को बतलाना है। तो यहाँ पे प्रसिद्ध दिया हुआ है, गुरुकुल हो जाएगा, प्रसिद्ध गुरुकुल, आज्ञाकारी छात्र, यशस्वी आचार्य, पर्याप्त धन, धनवान शिष्य, अशुभ वस्तु। यहाँ पे टू नंबर में ऐसे चार वाक्य बनाओ जिसमें विशेष से पहले विशेषण आया हो, मतलब विशेष से पहले विशेषण को लिखना है। जैसे यहाँ पे काला घोड़ा है, लंबा लड़का है, सुंदर लड़की है, सफ़ेद गाय है। तो यहाँ पे गाय, लड़का, घोड़ा, लड़की यहाँ पे जो दिया हुआ है ये विशेष हो गया और ये विशेषण है। काला, लंबा, सुंदर, इस तरह से ये विशेषण हो गया। और इसके जस्ट उल्टा यहाँ पे थ्री नंबर में बनाने के लिए कहा गया है, ऐसे चार वाक्य बनाओ जिसमें विशेष के बाद विशेषण आया हो, तो बस इसको जस्ट उल्टा कर देना है। उसी को मैंने उल्टा कर दिया, घोड़ा काला है तो घोड़ा विशेष हो गया, उसके बाद विशेषण काला जो है ये विशेषण उसके बाद आया हुआ है। इसी तरह से यह बनाने के लिए कहा गया है, लड़का लंबा है, लड़की सुंदर है, गाय सफ़ेद है, इसको जस्ट यहाँ पे उल्टा किया गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स में विलोम शब्द लिखो, उल्टा शब्द लिखने के लिए कहा गया है। जैसे धनवान का निर्धन हो गया, विशाल, क्षुद्र, योग्य, अयोग्य, पर्याप्त, अपर्याप्त, विशेष, सामान्य, विश्वास, अविश्वास, पाप, पुण्य। तो यहाँ पे इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।